हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Okay, my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorials में। तो जैसा कि आपको पता है, we have started the chapter number three. Chapter number three का हम लोग ने लास्ट ही लेक्चर में प्रोजेक्टाइल मोशन खत्म कर दिया था। ओके, अगर अभी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले जाओ प्रोजेक्टाइल मोशन खत्म करो, फिर यहां पे आओ, क्योंकि यहां पे हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं एक और टू डायमेंशनल मोशन जो कि है सर्कुलर मोशन। ओके, अब सबसे स्टार्टिंग में ही डिस्क्लेमर दे देता हूं। ओके, देखो सर्कुलर मोशन ट्वेल्थ में तुमको पूरा का पूरा चैप्टर है, तो यहां पे हम लोग बहुत कम डिस्कशन करने वाले हैं सर्कुलर मोशन के बारे में। ऐसा नहीं है कि सर आपने ये नहीं पढ़ाया, सर सर्कुलर मोशन में ये होता है, सर्कुलर, सर्कुलर मोशन में बहुत सी चीजें होती हैं। ओके, बट हम लोग सारी चीजें देखने वाले नहीं हैं। क्यों नहीं देखने वाले हैं? क्योंकि ट्वेल्थ में ऑलरेडी हमारे पास एक टॉपिक है पूरा रोटेशनल डायनेमिक्स करके, उसके अंदर सर्कुलर मोशन बहुत डिटेल में हम लोग पढ़ने वाले हैं। ओके, सो चलो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, बुक पेन उठा लो सब लोग, बैठ जाओ शांति से। ओके, सो आज का जो हम लोग का टॉपिक है वो है सर्कुलर मोशन। देखो सर्कुलर मोशन क्या होता है? The basic definition of circular motion is nothing but any object, any body revolve in a circular orbit. Okay भाई, कोई भी अगर गोला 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 गोला, अ, घूमेगा किसी ऑर्बिट में तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? सर्कुलर मोशन बोलेंगे। मतलब ये जो, ये जो ऑब्जेक्ट है, ये, ये ऑब्जेक्ट क्या कर रहा है? ये ऑब्जेक्ट एक ऑर्बिट में घूम रहा है। किसके ऑर्बिट में घूम रहा है? एक सर्कुलर ऑर्बिट में घूम रहा है। तो इसको हम लोग क्या बोलने वाले हैं? इसको हम लोग बोलने वाले हैं सर्कुलर मोशन। ये कौन सा मोशन परफॉर्म करेगा? Circular motion. अब ये टू डायमेंशन कैसे हुआ? तो जरा ध्यान से देखो, अगर यहां पे मैं एक्सिस ड्रॉ कर दूं, यहां पे अगर मैं एक्सिस ड्रॉ कर दूं, मान लो ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। सो जरा ध्यान से देखो, अगर ये, ये मोशन आगे की तरफ, ये आगे की तरफ, मान लो कि ये क्लॉकवाइज तरफ मोशन कर रहा है, तो देखो ये एक्स में भी आगे जा रहा है और वाई में भी आगे जा रहा है, मतलब दोनों डायमेंशन, दोनों एक्सिस के अलोंग ये मूव कर रहा है, इसलिए ये Motion in a Plane में कंसीडर होता है। ओके, अलग से सर्कुलर मोशन इसका नाम है, बट ये है तो Motion in a Plane का ही पार्ट। जैसे हम लोग ने प्रोजेक्टाइल देखा था, वैसे ही सेम हमको क्या देखना है? सर्कुलर मोशन देखना है। ऑब्वियस सी बात है, सर्कुलर मोशन अगर समझना है तो कुछ बेसिक टर्म्स समझने पड़ेंगे उसके। मोशन के कुछ बेसिक टर्म्स होते हैं जो हमको समझने पड़ते हैं, वो समझ गया तो मोशन क्लियर। बात समझ में आ गई? स्टार्ट करें, चलो। तो सबसे पहला चीज हम लोग क्या देखेंगे? सबसे पहला चीज देखेंगे हम लोग यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। देखो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन क्या होता है? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन का मतलब होता है कि ऐसा मोशन जिसके अंदर, ऐसा मोशन जिसके अंदर वेलोसिटी का सिर्फ मैग्नीट्यूड कांस्टेंट हो। अब यहां पे ध्यान से समझो, यहां पे कंफ्यूजन होता है लोगों को कि डायरेक्टली बोल देते हैं वेलोसिटी कांस्टेंट हो। ना ना ना, सर्कुलर मोशन एक ऐसा मोशन है जहां पे वेलोसिटी कभी जिंदगी में कांस्टेंट नहीं हो सकता। ध्यान से समझो कैसे।
यहां पे मोशन हो रहा है, ये देखो ये पार्टिकल है। अब ये पार्टिकल जब रिवॉल्व करेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो इस पार्टिकल को ध्यान से समझने की कोशिश करो। देखो इसका वेलोसिटी का डायरेक्शन यहां पे रहेगा, जब पार्टिकल यहां पे आ गया तो इसके वेलोसिटी का डायरेक्शन यहां पे रहेगा, जब पार्टिकल यहां पे आ गया तो इसके वेलोसिटी का यहां पे डायरेक्शन, इसके वेलोसिटी का यहां पे डायरेक्शन। यस नो? यहां पे देखो भाई वेलोसिटी का डायरेक्शन हमेशा चेंज होगा, और वेलोसिटी का अगर डायरेक्शन हमेशा चेंज हो रहा है तो हम नहीं बोल सकते कि वेलोसिटी इज कांस्टेंट, क्योंकि velocity is a vector quantity. Constant होने के लिए उसको उसका मैग्नीट्यूड भी सेम होना पड़ेगा और उसका डायरेक्शन भी सेम होना पड़ेगा। तो हमेशा याद रखना during circular motion the velocity does not remain constant. हाँ, the magnitude of the velocity remain constant. Okay, और अगर ऐसा कोई सर्कुलर मोशन होगा जिसके अंदर magnitude of velocity, magnitude of velocity अगर कांस्टेंट होगा तो उसको हम लोग बोलेंगे यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, जिसको तुम लोग एक और नाम से जानते हो which is nothing but UCM. Okay, clear? बात समझ में आ गया एवरीवन? पक्का? अब यहां पे देखो क्या होता है, यहां पे दो चीजें हमको एक्स्ट्रा पढ़नी होती है, that is called angular displacement and angular velocity. क्योंकि अभी तक हम लोग सारी चीजें लीनियर में पढ़ते आ रहे हैं, अब हम लोग पढ़ेंगे एंगुलर की चीजें। अब हम लोग क्या पढ़ेंगे? एंगुलर की चीजें। ओके, अब एंगुलर डिस्प्लेसमेंट और एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है, अगेन मैंने बता दिया है कि हम लोग ट्वेल्थ में कंप्लीटली सीखने वाले हैं, बस यहां पे थोड़ा बेसिक समझ लो क्या होता है। तो अगर हम लोग बात करें एंगुलर डिस्प्लेसमेंट की, तो देखो एंगुलर डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। यहां पे मान लो एक सर्कुलर मोशन हो रहा है, पार्टिकल यहां पे है लेट्स से पी पोजीशन पे और यहां पे चला गया लेट्स से क्यू पोजीशन पे। मतलब मान लो कि कुछ टाइम था, when time is zero particle यहां पे था, और when time is t particle यहां पे चला गया। अब देखो पार्टिकल ने with respect to centre, with respect to centre travel कैसे किया? उसने विथ रिस्पेक्ट टू सेंटर एक एंगल बनाया। क्या बनाया? एक एंगल बनाया। मतलब मान लो सेंटर पे मैं खड़ा हूं और मैं खड़ा होकर उस पार्टिकल को देख रहा हूं। अब उस पार्टिकल को मैं जब देखूंगा तो उसको एक एंगल में देखूंगा ना, है ना? मतलब उसने एक एंगुलर मोशन किया, that is nothing but angular motion. This theta is nothing but angular motion. इसको बोलते हैं हम लोग एंगुलर डिस्प्लेसमेंट। क्या बोलते हैं? Angular displacement. अगेन ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, एक्सियल वेक्टर है। हाँ, अगेन वापस क्वेश्चन आएगा, सर एक्सियल वेक्टर बताओ, ये बताओ। टेंशन मतलब ट्वेल्थ में सारा चीज पढ़ने वाले हैं, ओके, अच्छे से पढ़ने वाले हैं। ओके, एंगुलर वेक्टर एक, ये एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एक वेक्टर क्वांटिटी है। ओके, अब एंगुलर वेलोसिटी की बात करें तो एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है? अब उससे पहले देख लो इसका यूनिट। भाई एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का यूनिट क्या होगा? डिस्प्लेसमेंट का यूनिट मीटर होता है, इसका भी यूनिट मीटर होगा सर? नहीं होगा। ये एक एंगल है और एंगल का यूनिट तुमको पता है, that is nothing but ऐसा यूनिट क्या ही होता है? ऐसा यूनिट होता है रेडियन, और कुछ नहीं। ओके, क्या होता है? रेडियन। और हमको इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? आर ए डी से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे रिप्रेजेंट करते हैं? R A D. So angular displacement का यूनिट क्या हो जाता है? एंगुलर डिस्प्लेसमेंट का यूनिट हो जाता है रेडियन, आर ए डी। क्लियर? अब बात करते हैं एंगुलर वेलोसिटी की। भाई एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है? जैसे हम लोग ने लीनियर वेलोसिटी देखा है ना, वैसी एंगुलर वेलोसिटी भी एक चीज होती है, उसको जनरली हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं ओमेगा से। जनरली किससे रिप्रेजेंट करते हैं? ओमेगा से। क्या होगा ओमेगा? एंगुलर वेलोसिटी क्या होगा? देखो समझने की कोशिश करो जरा, मेरे को ये बता दो, एंगुलर हटा दो, खाली वेलोसिटी। तो खाली वेलोसिटी को अगर हम लोग को डिफाइन करना है तो कैसे डिफाइन करेंगे? हम लोग डिफाइन करते हैं डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम, मतलब linear displacement with respect to time. तो एंगुलर वेलोसिटी को अगर डिफाइन करना रहे तो वीडियो पॉज करो और बताओ जरा कमेंट में कि क्या डिफाइन करोगे, बताओ जरा। भाई एंगल लगा देना, सिर्फ सिर्फ क्या लगा देना है? एंगल लगा देना है। मतलब कहानी क्या बन जाएगी? कहानी बन जाएगी angular velocity can be defined as angular displacement with respect to time. Angular displacement with respect to time, this is nothing but a angular velocity. अब इसको हम लोग बोल सकते हैं चेंज इन एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, क्योंकि एंगुलर डिस्प्लेसमेंट चेंज होगा ना। Okay, so change in angular displacement मतलब theta two minus theta one, yes और नो। और मान लो कि अगर कांस्टेंट है तो थीटा ही ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, इनिशियल थीटा मान लो वो जीरो से स्टार्ट कर रहा है तो टेंशन वाली बात नहीं है। ओके, तो बेसिकली ओमेगा का मेरा फॉर्मूला हो जाता है theta by time. Okay, unit क्या हो जाएगा, कोई बताएगा? What will be the unit? Unit will be radian per second. This is nothing but unit. ऐसा यूनिट is radian पर सेकेंड। वहां पे क्या होता है? वहां पे होता है मीटर पर सेकेंड, यहां पे क्या होगा? रेडियन पर सेकेंड। हाँ या ना, समझा? वहां पे क्या था? मीटर पर सेकेंड। लीनियर वेलोसिटी क्या होती थी? मीटर पर सेकेंड। यहां पे क्या होगा? रेडियन पर सेकेंड। बात समझ में आया नहीं समझ में आया? समझ में आया एंगुलर वेलोसिटी क्या होता है, कैसे डिफाइन करेंगे एंगुलर वेलोसिटी? मेरे साथ रिपीट करो, the rate of change of angular displacement is nothing but a angular velocity. Yes और नो? समझा? फॉर्मूला क्या है? Omega is equal to theta by T. Unit क्या है? रेडियन पर सेकेंड। हाँ, डायमेंशन अगर किसी ने पूछ लिया तो डायमेंशन क्या होगा? रेडियन का डायमेंशन नहीं होता, याद रखना। रेडियन एंगल एक ऐसी क्वांटिटी है जिसके पास यूनिट तो है बट डायमेंशन नहीं है। तो इसका डायमेंशन अगर देखने जाओगे तो टी माइनस वन ही आएगा। Dimension will be T minus one, nothing else. Clear? समझा? समझ में आया व्हाट इज एंगुलर डिस्प्लेसमेंट? समझ में आया व्हाट इज एंगुलर वेलोसिटी? दोनों चीज समझना बहुत जरूरी है। ये दोनों चीज समझोगे तो ही सर्कुलर मोशन का फंडा समझ में आने वाला है। ओके, अब हम लोग स्पेशली बात करने वाले थे यूसीएम की। ओके, तो वापस आ जाओ।
बात करेंगे यूसीएम की। यूसीएम एक ऐसा सर्कुलर मोशन है जहां पे, जहां पे मेरा वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड क्या होता है, कांस्टेंट होता है। और जब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट होता है ना, तो उस मोशन को बोला जाता है यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। तो यहां पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन। ओके, अब मोशन प्रोवाइड कौन करता है भाई? मोशन प्रोवाइड करता है फोर्स, ये सुनो। और सर्कुलर मोशन होता है तो ऑलरेडी हम लोग ने शायद से नाइन्थ और टेंथ में पढ़ा है, ड्यूरिंग द सर्कुलर मोशन दो फोर्स का नाम आता है हमारे जुबान पे, कौन कौन सा? Centripetal force and centrifugal force. Very good. Okay, so यहां पे एक्चुअल में जो सर्कुलर मोशन क्रिएट कर रहा है वो कौन क्रिएट कर रहा है? वो सेंट्रीपिटल फोर्स क्रिएट कर रहा है। और force, net force acting towards the centre, भाई सेंटर की तरफ जो फोर्स लग रहा है उसको हम लोग बोलते हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। और वो सेंट्रीपिटल फोर्स की वजह से एक एक्सेलरेशन आएगा, that is called centripetal acceleration. Okay, ऐसा बेसिकली अगर हम लोग देखने जाए तो देयर आर फोर एक्सेलरेशन। ओके, अगर हम लोग बात करें तो चार तरह के एक्सेलरेशन होते हैं। अगर हम लोग बात करें तो चार तरह के एक्सेलरेशन होते हैं। ओके, कौन कौन से acceleration? Angular acceleration, angular acceleration, centripetal acceleration, tangential acceleration, net acceleration. Okay, angular acceleration क्या होगा? देखो अभी वापस बता दे रहा हूं, वापस से बता दे रहा हूं, ये चीज ट्वेल्थ में कंप्लीट है। ओके, ऑलरेडी अगर कोई इंटरेस्टेड है तो ऑलरेडी हमारा ट्वेल्थ का लेक्चर चालू है, ऑलरेडी हम लोग रोटेशनल डायनेमिक्स का वीडियो बना चुके हैं। ओके, वहां पे ये सारा चीज डिटेल्ड में हम लोग ने पढ़ा है, वहां जाके तुम लोग पढ़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो एंगुलर एक्सेलरेशन अगर हम लोग बात करें तो एंगुलर एक्सेलरेशन को हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं अल्फा से, और इसका डेफिनेशन हो जाता है ओमेगा बाय टी, मतलब change in omega, change in angular velocity divide by time. Okay, तो ये तो प्रेजेंट रहने वाला है। सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन भी प्रेजेंट रहने वाला है, क्योंकि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन क्या होता है? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स की वजह से। और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कब होता है? जब सर्कुलर मोशन होता है। तो अगर सर्कुलर मोशन हो रहा है तो सेंट्रीपिटल फोर्स ऑब्वियसली हमेशा प्रेजेंट रहेगा, और अगर सेंट्रीपिटल फोर्स प्रेजेंट है तो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन प्रोड्यूस करेगा ही करेगा, और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन हमेशा प्रेजेंट रहेगा। टेंजेंशियल एक्सेलरेशन हमेशा प्रेजेंट नहीं होता, इसलिए हम लोग कभी पढ़ते नहीं उसके बारे में, क्योंकि हम लोग हमेशा बात करते हैं यूसीएम की, यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन की। अब यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में क्या होता है? यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में जो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन है ये हमेशा गायब होता है, क्योंकि टेंजेंशियल एक्सेलरेशन कब प्रोड्यूस होता है? जब वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज हो। जैसे एक बेस्ट एग्जांपल है, जब हम लोग फैन को चालू करते हैं, जब फैन चालू करते हैं तो तुम लोग फैन को ऑब्जर्व करो ध्यान से, देखो फैन धीरे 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 घूम रहा है, अब धीरे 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 वो अपनी वेलोसिटी चेंज कर रहा है, मतलब वहां पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन प्रेजेंट होगा, वहां पे टेंजेंशियल एक्सेलरेशन प्रेजेंट होगा, but after some time fan एक कांस्टेंट स्पीड पे घूमना चालू कर देता है, वो अपनी वेलोसिटी अब चेंज नहीं कर रहा है। जब वो अपनी वेलोसिटी चेंज नहीं करेगा तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन जीरो रहेगा, ऑलवेज रिमेंबर। ओके, इसलिए यूसीएम में हम लोग कभी भी टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं सुनते। What is net acceleration? Nothing but a Nothing but a resultant of centripetal acceleration and tangential acceleration. Okay, so यहां पे हम लोग सिर्फ बात करने वाले हैं सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की। हम लोग यहां पे क्या बात करने वाले हैं, सिर्फ किसकी बात करने वाले हैं, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की बात करने वाले हैं। ये हमेशा प्रेजेंट रहेगा। If there will be a, if there will be a, अगर कभी भी सर्कुलर मोशन होगा तो याद रखना during the circular motion centripetal acceleration हमेशा प्रेजेंट रहने वाली क्वांटिटी है, ये कभी एब्सेंट नहीं होगी। ये एब्सेंट हो जाएगी, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन एब्सेंट हो जाएगी, क्योंकि भाई टेंजेंशियल एक्सेलरेशन किसकी वजह से प्रोड्यूस होता है, किसकी वजह से, जब मैग्नीट्यूड चेंज हो, और मैग्नीट्यूड तो चेंज हमेशा नहीं होता ना, तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन गायब हो सकता है बट सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कभी गायब नहीं हो सकता। ओके, तो सेंट्रीपिटल का एक्सप्रेशन क्या होता है, सेंट्रीपिटल का फॉर्मूला, उससे पहले कुछ और बेसिक टर्म्स है वो हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। So let us start with a time period, radius vector and angular speed. तो मेरे ख्याल से एंगुलर स्पीड हम लोग ने देख लिया है, ओमेगा। ओके, ओमेगा हमको पता है क्या होता है, तो ये चीज तो हमारा हो चुका है। ओके, अब हम लोग बात करते हैं टाइम पीरियड का। ओके, हम लोग बात करते हैं टाइम पीरियड का। देखो टाइम पीरियड का एक बेसिक डेफिनेशन है जो शायद तक बचपन से तुम लोग पढ़ते आ रहे हो। That basic definition is nothing but the time required by the particle to complete one revolution is called time period. Okay, time period क्या होता है? टाइम पीरियड होता है time taken by the particle और body to complete one revolution. Okay, this is nothing but a time period, this is nothing but a time period. मान लो कि, मान लो कि अगर हम लोग बात करें कि भाई एक बॉडी है वो सर्कुलर मोशन कर रहा है, लेट अस से यहां से स्टार्ट कर रहा है, वो क्लॉकवाइज घूम रहा है। सो, जब ये बॉडी कंप्लीट होके यहां से एक चक्कर लगा के वापस यहां पे आएगा और उस समय वो ड्यूरिंग that motion वो जितना समय लेगा उस समय को हम लोग बोलते हैं टाइम पीरियड। क्या बोलते हैं उस समय को हम लोग? टाइम पीरियड बोलते हैं। बात समझ में आ गई एवरीवन, पक्का? ओके, सो टाइम पीरियड कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो हम लोग कैलकुलेट करेंगे बेसिक फॉर्मूले से, that is speed का फॉर्मूला। What is speed का फॉर्मूला? स्पीड का फॉर्मूला होता है distance divide by time, distance divide by time. एक बेसिक फॉर्मूला है हमारे पास। स्पीड क्या ही है, मान लो v ले लेते हैं। अब यहां पे v speed है, ओके, क्या है, v speed है, हम लोग स्पीड की बात कर रहे हैं। अगर मैं डिस्टेंस की बात करूं तो डिस्टेंस कितना कवर करेगा वो, circumference of the circle that is 2 pi r, और नीचे क्या है टाइम, यहां पे आ जाएगा टाइम पीरियड कैपिटल टी। याद रखना हम लोग टाइम पीरियड के लिए यूज करते हैं कैपिटल टी। ओके, क्यों कैपिटल टी डाला? क्योंकि यहां पे कंप्लीट रेवोल्यूशन हो रहा है ना, और कंप्लीट रेवोल्यूशन के लिए, कंप्लीट रेवोल्यूशन के लिए जो टाइम पीरियड हो, जो टाइम होगा वो that become a time period. Okay, मतलब एक कंप्लीट मोशन करने के लिए बॉडी को या फिर पार्टिकल को जितना समय लगता है उस समय को बोला जाता है टाइम पीरियड। आधा करने के लिए कितना लगता है time, just a time. Okay, quarter करने के लिए कितना लगता है, जस्ट अ टाइम। ओके, बस अगर कंप्लीट की बात करें तो कंप्लीट करने में कितना टाइम लगता है? कंप्लीट करने में टाइम लगता है, उसको कितना टाइम लगता है? उसको टाइम लगता है टाइम पीरियड। क्लियर, बात समझा? तो यहां से देखो, यहां से मेरे को एक रिलेशन मिल गया, that is v is equals to Two pi r by T. तो यहां से टी का भी एक रिलेशन मिल जाएगा, that is T is equals to, T is equals to two pi r by क्या हो जाएगा, वी। तो यहां से एक टाइम पीरियड का भी रिलेशन मिल गया, दोनों सेम ही फॉर्मूला है, ये इन टर्म्स ऑफ वी है, ये इन टर्म्स ऑफ टी है, नथिंग एल्स। क्लियर, बात समझ में आया एवरीवन, पक्का? अब मेरे पास एक और फॉर्मूला है टाइम पीरियड का in terms of omega, in terms of angular velocity, and that is nothing but वो डिफाइन होता है T is equals to two pi by omega. This is the relation, okay, ये याद रखना। टाइम पीरियड क्या होता है, two pi by omega. Two pi बोले तो थ्री सिक्सटी बाय एक चक्कर लगाने के लिए कितना एंगल होता है, थ्री सिक्सटी, तो three sixty, yes और no, divide by omega, nothing but angular velocity. तो this is nothing but distance divide by time. बस वो डिस्टेंस को हम लोग ने एंगल के टर्म में लिया है, नथिंग एल्स, यस और नो, बात समझ आया? अब यहां से देखो दोनों टाइम पीरियड को जरा इक्वेट करो, इसको और इसको इक्वेट करोगे क्या मिलेगा देखो जरा। तो यहां पे क्या है टू पाई आर, यहां पे क्या है two pi r by V is equals to, यहां पे क्या है टू पाई बाय ओमेगा। सो देखो two pi two pi cancel, okay, ये ओमेगा लेके आओ, वी इधर लेके आओ, क्या मिलेगा, v is equals to r omega. One of the most important relation, this is nothing but a relation between linear velocity and angular velocity. ये लीनियर वेलोसिटी और एंगुलर वेलोसिटी का रिलेशन है, याद रखना। And where r is, r is the perpendicular distance, r is the perpendicular. देखो यहां पे हम लोग बात करें तो इनडायरेक्टली यहां पे वो आर रेडियस बन जाएगा, बट एक्चुअल में वो एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, बट एक्चुअल में वो क्या है, एक परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। क्लियर, बात समझ में आई? कहां से ये रिलेशन आया समझ में आया? That is v is equals to r omega, पक्का एवरीवन? ओके चलो अब यहां पे देख लो, अब यहां पे देख लो, अब यहां पे रेडियस वेक्टर की बात करने वाले हैं हम लोग। देखो रेडियस वेक्टर क्या है, radius vector is nothing but a vector, ये मात्र एक वेक्टर है और कुछ नहीं। ओके, मतलब क्या है, मतलब ये है कि भाई सेंटर से आउटवर्ड की तरफ, सेंटर से आउटवर्ड की तरफ अगर हम लोग बात करें यहां से बाहर की तरफ, ओके, एक एरो जाएगा and this arrow is nothing but a radius vector. ये एक तरह का रेडियस है बट ये वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि इसके पास डायरेक्शन है और इसका डायरेक्शन हमेशा कहां रहेगा, इसका डायरेक्शन हमेशा रहेगा आउटवर्ड की तरफ, मतलब from centre to outward. Clear, बात समझ में आया एवरीवन, पक्का? Okay, so that is nothing but a radius vector. Radius vector भाई रेडियस है, डिस्टेंस है, यूनिट क्या होगा, मीटर। ये तो सिंपल चीज है ना, ये तो बताने की जरूरत है नहीं। ओके, तुमको पता है रेडियस है, भाई रेडियस का क्या ही होगा, लेंथ होगा, लेंथ क्या ही होता है, मीटर होता है, ये तो तुमको पता ही है। बात समझ में आया? तो क्लियर समझ में आया what is time period, what is radius vector, what is angular speed, everyone पक्का? देखो these are the basic terms for the circular motion. अगर तुमको ये बेसिक टर्म्स समझ में आ रहे हैं सर्कुलर मोशन के तो सारा चीज समझ में आ जाएगा। ओके, सो सबसे पहले क्या करो, सारा सर्कुलर मोशन का अच्छे से नोट्स बना लो। भाई सर्कुलर मोशन होता क्या है, ओके, सर्कुलर मोशन में कौन-कौन सी वेलोसिटीज लगती है, ओके, सर्कुलर मोशन में कौन-कौन सा एक्सेलरेशन लगता है, कौन सा एक्सेलरेशन प्रेजेंट होता है हमेशा, कौन सा एक्सेलरेशन थोड़े टाइम के लिए होता है, ये सारे चीज का नोट्स रेडी कर लो। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग क्या बात करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग बात करेंगे कि कैसे, कैसे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कैलकुलेट किया जाता है। वहां पे हम लोग बात करेंगे कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कैसे कैलकुलेट किया जाता है, और हम लोग वहां पे बात करेंगे कोनिकल पेंडुलम की, ओके, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है तुम्हारा। क्लियर, बात समझ में आई एवरीवन? पक्का? ओके, चलो। सो अगर तुम लोगों को कुछ डाउट है तो, तो कमेंट सेक्शन है तुम्हारे पास, कमेंट करके फटाफट फटाफट क्वेश्चन पूछ लो। ओके, देखो आजकल तुम्हारा कमेंट आना बंद हो गया है, ओके, मतलब पढ़ाई नहीं कर रहे हो। अगर पढ़ाई नहीं कर रहे हो तो फायदा नहीं है, याद रखना पढ़ाई इंपॉर्टेंट है। ओके, पढ़ाई करो, डाउट आ रहा है कमेंट करो। ओके, अगर वीडियो यहां तक देख ली हो तो वीडियो को लाइक करना है, और चैनल पर अगर तुम लोग फर्स्ट टाइम हो तो ऑब्वियसली चैनल को सब्सक्राइब करना ही करना है। ओके, चलो, सो बाय एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं, आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.